तो गाईब सवागत है आपका एक नीए वीडियो में और कलकी वीडियो में अमने बातकर देठे हैं तो आप मेरी वो वीडियो देख सकते हैं ताकि आप मनीन दा बैंक को बिल्कुल मिशना कर पाएं लेकिन इस वीडियो में मनीन दा बैंक की मैच कार्ड प्रेडिक्शन करने वाला हूँ यानि मेरे अकॉर्डिंग वहाँ पर कौन-कौन से मैच दोज़कते हैं अब भाई ये मैच की होगा क्योंकि हमने बैंक के बीच एक बैक्स्टेज सेगमेंट देखा था जहां पर इन दोनों के बीच एक कंफरेंटेशन भी थी तो ऐसे में गुन्थर के पास अभी फिलाल में कोई भी आपोनर नहीं है वहीं रिडल का भी हमें कुछ भी समझ नहीं आ रहा है तो ऐसे में हो सकता है कि हमें मनी इन दोनों को इमेच देखने हो मिल जाए और ये मैच काफी अच्छा कासा होगा इसलिए मुझे लगता है डवल ली इसे बुक करने वाली है तो ऐसे में सवाल ये रहेगा अगर ये मैच होता है तो क्या रिडल कुंथर को हरा पाएंगे आपको को लगता है आप कमेंट बॉक्स में बता सकता है और ऐसे लग रहा है कि ब्लेड लाइन से अब सैमी जेन और केविन ओमिस का पूरी तरह से सीन क्लियर हो चुका है तो ऐसे में ये मैच भी हमें काफी कमाल का देखने को मिलेगा अब देखते हैं डेवल ली इसे कब तक कंफर्म करती है तो गाइस अगले दो मैचेस की बात करें तो ये तो आपको पता ही है एक मेंस मनिन्दा मैच होगा और दूसरा विमेंस मनिन्दा मैच होगा जिसके पार्डिसिमेंस हमें कुछी दिनों में पता लगी जाएंगे बाकी देखते हैं वो participants कौन होते हैं आप comment करके बता सकते हैं कि आपके according वो participants कौन होने वाले हैं तो अगला match होगा एक United States Championship match जिसमें Austin Theory defend करेंगे अपने US Championship को against Samus अब मैंने Samus का ही नाम क्यों लिया क्योंकि हम देख रहे हैं SmackDown पर इनकी storyline चली रही है इसके अलावा जिब Samus का Austin Theory के साथ एक one-on-one match वा था जो कि US Championship के लिए था तब वहाँ पर Pretty Deadly ने अपने interference की थी और ऐसे में Austin Theory ने उनने गलग तरीके से हराया था तो ऐसे में Samus को एक और match तो मिलना ही चाहिए और मुझे लगता है वो match उनने money in the bank में मिलने वाला है अगले match की बात करें तो ये हो सकता है हमारी the visionary revolutionary Seth freaking Rollins versus Finn Balor के बीच और हमने raw पर देखा ही था judgment day ने Seth Rollins को confront किया था Finn Balor भी कहा रहे थे कि मैं भी championship के लिए लड़ सकता हूँ demon priest भी कहा रहे थे कि मैं भी championship के लिए लड़ सकता हूँ आलर फेस करने वाले Seth Rollins को for the world heavyweight championship तो गाइज अब आजाते हैं हमारे final match की तरफ और ये bloodline का ही एक match होने वाला है आज की वीडियो बस यह तक देने वाला है और हमें money in the bank में इन चारों का एक tag team match देखने को मिलेगा बाकी देखते हैं आगे जाकर क्या होता है वो तो हमें time आने पर ही पता लगेगा आज की वीडियो बस यह तक थी वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को like कीजे चैनल को subscribe कीजे और comment में आप अपनी match card prediction लिख सकते हैं मिलते रहेंगे इस इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई